है ना Saturday है तो Saturday vibes के साथ आज हम करेंगे हमारा chapter name क्या है A Short Monsoon Diary क्या है A Short Monsoon Diary जो किसने लिखी है हमारे Ruskin Bond ने किसने लिखी है ये Ruskin Bond ने लिखी है ठीक है समझ आ गया आज हम करने वाले है chapter explanation कौन से पार्ट का पार्ट टू का करेंगे chapter explanation A Short Monsoon Diary का आज है हमारा part 2 ध्यान रखना quiz आएगा इसके बाद बच्चों लेकिन quiz से पहले ज़रा मैं आपको एक ही चीज बताना चाहूंगी जैसे कि हर बार बताती हूं हर रोस बताती हूं हर क्लास में बताती हूं क्या बताती हूं यहीं बताती हूं कि देखो मेरा ना अभी तक तो देखो जैसे में गया जब मैंने बोल दिया चलो open your books and sit quietly fold your arms और सुनते रहो सुनते रहो ऐसा नहीं है अब टाइम आ गया है जब आपको पता होगा कि आप क्या पढ़ने वाले हैं बहुत जरूरी होता है तो उसी के साथ मेरा भी तक जो इंट्रोडक्शन चल रहा था पहले सबसे पहले मैंने वो किया उसके बाद बच्चो यही आपकी quiz की slide है हम quiz करेंगे दो questions आपको पता है हमारे यह first five minutes में आता है first five minutes में यह हमारा पहला quiz आता है फिर उसके बाद बच्चो हमारा यही chapter explain करेंगे ठीक है chapter explanation करेंगे फिर बच्चो आप लोगों का दूसरा quiz आजाएगा आप लोगों का क्या dूसरा quiz आजआएगा उसके इसमें बी डो questions होँगे ठीक है और बच्चो यह आपका 20 आ 30 minutes के बीच में आजाएगा 20 शर्था minutes के बीच में आजाएका फिर बच्चो आप लोगों का वापिस से में chapter explain करूंगी ठीक है और फिर बच्चो आप लोगों का फिर एक quiz आजागा यह आपका third third quiz होगा दो questions होगे और यह आपका 30 से 40 minutes के बीच में आ जाएगा ठीक है ठीक है बच्चो चलो बहुत बढ़ी है यह लिखा वह है दो question पर इदर चलो ठीक है तो चलो उसी के साथ फिर आते हैं शुरुआत करते हैं हमारे किसकी शुरुआत करेंगे हम लोग हमारे quiz की तो यह रहा आपका पहला question 10 10 10 the sound of the falling rain on the on tin roof disturbs the author in his reading helps the author to read annoys the author makes the author leave that place जल्दी बता दीजे इसका correct answer क्या है इसका correct answer होगा a b c d ठीक है चलो जल्दी से बता दो the sound of the falling rain on tin roof disturbs the author in his reading helps the author to read annoys the author makes the author leave the that place चलो बताओ उसी के साथ आते हैं हमारे next question पर ये रहा हमारा next question आप लोगों की screen पर who are the obnoxious visitors that arrive at the hill stations leopards and leeches drongos and minuets both of these none of the above चलो उसी के साथ आते हैं हमारे explanation time पर पहला question ये रहा आप लोगों की screen पर क्या rhyme बनी है ना बच्चो ये आते हैं हमारे explanation time पर फिर क्या बोला तामने चोड़ो और ये रहा question आप लोगों की screen पर चलो ठीक है ना पहला question क्या है the sound of the falling rain on tin roof अच्छा उस रूफ पर तिन की रूफ पर जो आवाज आ रही थी बारिश की गिरने की वो आवाज कैसी थी disturb कर रही थी author को reading में ठीक है disturb कर रही थी author को reading में बी help कर रही थी author को read करने में annoy कर रही थी गुसा दिला रही थी हमारे author को या फिर author को इतना distract हो रहे थे कि उन्होंने वो जगा ही छोड़ दी थी बच्चो इसका correct answer क्या होगा इसका correct answer देखो डिस्टरब तो नहीं हो रहे थे हमारे author ना ही उन्होंने गुसा रहा था ना ही उन्होंने जगा छोड़ी थी उनको मज़ा रहा था ठीक है उस अवास के साथ उनको read करने में मज़ा रहा था तो correct answer क्या होगा option number B is the correct answer yeah चलो उसी के साथ आते हैं next question पर who are the obnoxious visitors that arrive at the hill station ठीक है बच्चो कौन थे वो visitors जो हमारे hill station पर पहुंचे थे ठीक है who were the who are the obnoxious visitors that arrive at the hill station चलो leopards and leeches drongos and minuets both of these none of these correct answer रहेगा इसका option number a leopards and leeches ठीक है चलो बहुत बढ़िया उसी के साथ आते हैं हमारे explanation के time पर over हो गया है तो आते हैं हमारे जल्दी से आध चैप्टर खतम हो जाएगा यह पार्ट टू का चैप्टर एक्स्प्लेइन करेंगे comprehension चेक करेंगे question answers कुछ discuss करेंगे word पार करेंगे difficult words जो है चलो अब आप लोग जानते हो ना बच्चो क्या जानते हो आप लोग है अच्छा यह जो a short monsoon diary है जल्दी से एक बार recap करते हैं तो for example आप लोग डाइवी मैंने आप लोगों को 3 p.m. वाली class में writing section करा रही हूं उसमें मैंने आप लोगों को diary entry भी बद पढ़ा रख है राइट तो diary entry हम अपने personal account के लिए लिखते हैं जिसका कोई fixed format नहीं होता कोई sad news होती है happy news होती है वो सब हम अपना share करते हैं ठीक है किसमें अपनी diary के साथ तो हर कोई diary लिखता है बच्छो तो ऐसे ही यह जो diary होती है ना वो personal experience होती है जो हर कोई हर रोज रोज लिखता है तो कोई एक डाइरी है जो बहुत बहुत ही famous डाइरी है वो the diary of Anne Frank के नाम से publish हो रखी है और बच्चो उनकी बुक में से हमारे रसकिन बॉन्द की डाइरी में से हमारे पास क्या है बच्चो हमारे पास कुछ उनके pages हैं जो उनकी memories है जो बताता है हमारे अदबुद अनोखे ठीके miracles को किसके nature के हमारे nature के हमारे environment के अदबुद अनोखे miracles जो होते हैं और हमें जो छोटी छोटी चीजों में अच्छी लंबी लंबी छोटी छोटी खुशिया मिलती है उन सब चीजों के बारे में आज पढ़ने वाले हैं कहां से nature से जो मिलती है ठीक है तो उस करने वाले हैं कि आज हम करने वाले हैं इसका part 2 पार्ट 1 में देखो वो क्या कह रहे थे पार्ट 1 में कह रहे थे जून 24 का time है वो जा रहे थे बैंक और पोस्ट ऑफिस की तरफ उन्होंने देखा कि उस हिल के वहां क्या आ गया है वो कोब्रा लिली आ गई है बारिश के और यह लोग बढ़ने लग गए हैं यह अपने फोन से उगने लग गए हैं फ्लार उग रहा है मौनसून फ्लार्स आ रहे हैं मौनसून प्लांट्स उग रहे हैं मौनसून अनिमल्स निकल रहे हैं जो बारिशों के टाइम में कीड़े आ जाते हैं ना है ना वो आ रहे हैं तो बच्चो हमने पार्ट वन में उसकी खुबसूरती के बारे में पड़ा वो जो कीड़े होते हैं वो जो फूल होते हैं जो मौनसून में आते हैं वो अभी नहीं आएंगे क्योंकि उनका एक पर्टिकुलर टाइम है और उनको पता है कि अच्छा इस सीजन में मुझे आना है इ इसे आजाते हैं बतानी कहां से आजाते हैं समझ भी नहीं आजाता पता नहीं चलता ने एक टाइप की जो हमारे मच्छर होते हैं हमारे आजाते हैं और फिर वो दिवाली से पहले नहीं जाते हैं ऐसा होता है न दिवाली से पहले खतम नहीं होते हैं और जहां देखो जिस यह समझाना चार्यों कि इविन प्लांट्स, इविन आनिमल्स देनों कि उनको किस सीजन में आना है, हमने यह पढ़ा है, हमने यह पढ़ा है कहां पर, हमने इक लास्ट में पढ़ा था, बच्चा पूछता है माउंटेन कैसा लगता है, तो वो बोलता है कि पारडाइस ऑन जन्नत है, ठीक है, माउंटेन एक जन्नत है, तो वो ऐसी डिसक्राइब कर रहे थे, तो उसी के साथ आते हैं, बच्चो, हमारे पार्ट टू पर, पार्ट टू पर आजाते हैं, जल्दी से और देखो, ओगस्ट टू, दो अगस्ट की बात है, ओगस्ट टू, आल नाइट द The rain has been drumming on the cordugated tin roof. एक सेकिंड बच्चो. All night, the rain has been drumming. मतलब बहुत तेज हो रही थी. पूरी राच से, क्या बारिश हो रही थी? बहुत तेज. है ना? बहुत तेज ही की बारिश हो रही थी? पूरी राच से. All night, the rain has been drumming on the cordugated tin roof. उस tin roof पर बहुत तेज की बारिश हो रही थी? There has been no storm, no thunder, just a steady swish of a tropical downpour. ना तो कोई बादल गरज रहे थे? ना तो कोई बवंडर बारिश का था? ना तो कोई बिजली कड़क रही थी? सिर्फ और सिर्फ बारिश होती जा रही थी? heavy downpour हो रहा था? मतलब बहुत heavy rain हो रही थी? it helps me to lie awake at the same time it doesn't keep me from sleeping. अच्छा वो मेरी ये जो बारिश चल रही है ये मेरी help कर रही है किस में कि मैं लेटा हुआ उठावा हूँ लेट कर भी उठावा हूँ, मैं सो नहीं रहा हूँ लेटा हुआ है लेकिन वो उठावा है I am lie, it helps me to lie awake मैं को उठे रहने में help करती है ये बारिश और उसी same time पर it doesn't keep me from sleeping और उसी time पर it doesn't keep me from sleeping मतलब एक ही time पर उसे वो उठाती भी है मतलब उठाके भी रखती है और इतनी soothing लगती है कि वो उससे उनको नीद भी आती है It doesn't keep me from sleeping It is a good sound to read by The rain outside, the quiet within तो वो बहुत अच्छी sound है अगर तुम सुनना चाहो वो बहुत अच्छी sound है वो किसकी sound? वो बारिश जो की बाहर है वो इतना शांत इतना जो area शांत हो चुका है उनको बहुत अच्छा लग रहा है The quiet within इंसान मतलब अंदर से शांत हो चुका है The quiet within अंदर से सुकून, अंदर से शांती And although tin roofs are given to springing uncountable leaks और जो tin roofs होते हैं उनमें बहुत leakage होती है, पानी टपकता है There is a feeling of being untouched by And yet in touch with the rain एक feeling होती है किसकी? एक feeling होती है Of being untouched by And yet in touch with the rain ऐसी feeling है ऐसी feeling जे तुमें लगते हैं कि तुम उससे दूर नहीं हो सकते हो लेकिन तुम उसके touch में भी हो बहुत ही अलग feeling बता ही है न August 3 ये तो बात थी बच्चो August 2 की ये 2nd August की बात थी फिर उन्होंने रसकिन बॉन ने August 3 के बारे में लिखा हुए है The rain stops बारिश रुख गई है The clouds begin to break up अब जो clouds हैं वो अलग-अलग हो रहे हैं जो इकठे हो रखे थे और बारिशे हो रही थी उससे अब जो clouds हैं वो ब्रेक हो रहे हैं The sun strikes the hill on my left The sun strikes the hill on my left तो उनको उनके वो कह रहे हैं कि जो clouds अब बिलकुल जम रहे हैं और जो sun है अब उनके लेफ्ट में उग रहा है हैं उनके लेफ्ट में उग रहा है A woman is chopping up sticks ठीक है A woman is chopping up sticks तो वो जो women है तो वो जो औरत है वो जो और चलो अब जो औरत है बच्चो वो क्या कर रही है वो sticks को chop कर रही है काट रही है है ना I hear the tinkle of cowbells ठीक है तो उनको आवाज आती है उनको आवाज आती है cowbells की उनको आवाज आती है cowbells की इसी लिए ठीक है तो उनको क्या कहते हैं उनको cowbells की आवाज आती है In the oak tree a crow shakes the raindrops from his feathers and cause this consolately अच्छा ओक ट्री में जो crow है वो जो crow है वो ऐसे shake करता है उस पेड को और जो raindrop है ऐसे shake होता है ऐसे shake होता है और फिर उससे जितने भी raindrops हैं उसकी फैदर से और उसकी कॉर से वो फिर उतरते हैं Water drips from a leaking drain pipe Drain pipe से water leak हो रहा है and cause disconsolately मतलब जो crow है वो जो कह है वो ऐसे कॉर करता है वास करता है कॉर ऐसे unhappily Water drips from a leaking drain pipe and suddenly clean and pure the song of a whistling thrush emerges like a dark sweet secret from the depths of the ravine तो वो कह रहे हैं पानी जो है वो drip करता है leak करता है कहां से drain pipes और अचानक से बहुत ही clean बहुत ही pure अवाज आने लग जाती है ठीक है जैसे कि कोई dark sweet secret हो कहां valley के depths में से valley मतलब low land होता है जो दो mountains के बीच में होता है समझ आया इतना तो मतलब बच्चो इसमें न आप ये तो समझो वो जो क्या बोल रहे हैं वो तो मैं समझाई हूँ लेकिन आप उसकी न deep meaning समझो कि वो कहना क्या चाहरे है वो ये दिखाना चाहरे है कि हमारे environment में कितना जादा मतलब अनोखी अजूबा चीजे होती है कि वो आवाज कि जैसे हमारी रूफ पर टिन रूफ पर बारिश गिर रही है तो तो वो एक अलग आवाज होती है जो अगर आपने सुनी होगी तो वो आवाज बहुत soothing लगती है कभी आपने किसी bird को वो गीली है तो आपने उसका ऐसे जर्राते हुए देखा हो तो कितना वो अलग नेचर है आपने अगर बारिश को कभी बिजली आते वे देखी है तो आप अगर देखते होंगे तो वो एक अलगी नेचर का गिफ्ट है एक second के लिए आती है blink of a second में चली जाती है आप आखे बिलिंक करते हो वो light चली जाती है ये तो अजूबा है ना ये सब चीज़े बारिश हो रही है उपर से cow bells के जो cow के वो जो bell लगी वी होती है उनकी वो चलने पर उसकी वो टन टन आवाज आती है तो ये सब नेचर का gift है नि तो क्या है वो नेचर को देखकर बहुत ही अलग दुनिया में चले जाते हैं उनको बहुत अच्छा लगता है वो देखते हैं पानी कैसे लीक हो रहा है ड्रेन पाइप से और फिर कहते हैं अचानक से न उसदर वैली से आवाज आती है जैसे कि कोई deep dark secret हो dark secret हो कोई और कोई गा रहा है कोई birds गा रही है whistling हो रही है ठीक है अवाज आ रही है गानों की उसदर वैली में से चलो rewind का मतलब क्या होता है rewind का मतलब होता है valley यह रहा ना last word यहां पर चलो august 12 अभी पहले हमने बात करी august 2 की फिर हमने बात करी august 3 की अब august 3 के बाद हम बात करेंगे august 12 की august 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 कहीं नहीं है सीधा august 12 है ठीक है endless rain and a permanent mist खतरनाक बारिश हो रही है ना रुकने वाली बारिश हो रही है और ऐसा लग रहा है वो जो mist होता है mist मतलब वो जो पानी का cloud होता है जिससे आपको आगे नहीं दिखता जो पानी का cloud होता है जिससे आपको आगे नहीं दिखता है वो कहरे है कि वो ऐसा लग रहे है वो permanent हो चुका है वहाँ पर We haven't seen the sun for 8 or 9 days हमने सूरज ही नहीं देखा है पिछले 8-9 दिनों से Everything damp and soggy Nowhere to go बहुत जादा गंदगी हो गई है बहुत जादा गीला गीला हो गया है हर जगा हम कहीं नहीं जा सकते हैं सब जगाए पानी से भर गई है Pace the room Look out of the window क्या कर सकते हैं बस room में ही रह सकते हैं Window के भार देख सकते हैं At a few bobbing umbrellas जो कुछ लोग निकल रहे हैं Umbrella ले ले कर At least It isn't cold rain The hillsides are lush As late monsoon flowers begin to appear जो hillsides हैं वो एकदम lush हैं Lush मतलब एकदम green है क्यों? क्यों कि Late monsoon flowers भी आना शुरू हो गए हैं Late monsoon flowers आना भी शुरू हो गए हैं Wild balsam Dehlias Begonias and Ground Orchards ठीक है? वो कह रहे हैं कि वो जो hillsides हैं वो भी एकदम green green हो चुक हैं आप पर photo में देखो आपको दिख रहा होगा जो hillsides हैं वो भी green हो चुक हैं क्योंकि late monsoon जो flowers होते हैं वो भी आने लग गए हैं अब तो ठीक हैं जैसे की wild balsam Dehlias Begonias and Ground Orchards ठीक है चलो आ जाते हैं उसे के साथ August 31 पर August 31 पर आते हैं अब August 12 के बाद आ रहे हैं सीधा August 31 पर अब ये आखरी दिन है 31st August है है ना तो ये क्या है आखरी दिन है किस का August का and the lush monsoon growth has reached its peak Last day है August का और जो lush monsoon growth है वो कहां पहुच चुका है अपने peak पर पहुच चुका है And the lush monsoon growth has reached its peak वो जो lush green जो हमारे lush मतलब green green हमारे जो flowers आ रहे थे और वो जो monsoon है वो monsoon के जो फूल उग रहे थे वो अपने best में उग चुके हैं अपने growth जो उनकी best हो सकती थी वो हो चुकी है The seeds of the cobra lily are turning red और वो जो cobra lily हमने जो last class में पढ़ा था ठीक है तो वो जो cobra lily की जो leaves है वो भी अब red होने लगी है are turning red signifying that the rains are coming to an end अच्छा cobra lily, जो cobra lily है ठीक है जब वो red होने लग जाए न तो उसकी seeds जब red होने लग जाए तो समझ जओ monsoon खतम होने को आ रहा है वो भी red होने लग गई थी मतलब की monsoon भी खतम होने लगा था In a few days the ferns will start turning yellow और कुछी बारिशों के बाद अब वो जो ferns हैं वो जो फूल हैं वो अब क्या होंगे वो yellow होने लगेंगे But right now they are still firm green and upright लेकिन फिल्हाल तो वो अभी बहुत ही firm है ठीके बहुत ही firm है एकदम धीले नहीं है एकदम green है जैसे उन्हें होना चाहिए जिस position में जिस हालात में होना चाहिए उन फूलों को वो सी में है ground orchards mauve lady slipper and the white butterfly orchards put on a fashion display on the grassy slopes of Flindor ठीके तो जो orchards फूलों के बारे में बता रहे है वो जो grand orchards है mauve lady slipper है और white butterfly orchards है put on a fashion display on a grassy slopes of Flindor तो वहाँ पर वो एकदम display fashion display लगता है वहाँ पर ठीके fashion display लगता है उन grassy slopes पर किसके लेंड और के हमारे wild helly eyes ठीके red, yellow and magenta rare their head from their heads from the rocky screvices मतलब narrow opening where they have taken hold ये जो हमारे wild helly eyes ये जो फूल है red, yellow and magenta ये क्या कर रहे है ये अपने rocky ये narrow opening हो रही है उनकी जहां से उन्होंने अपना hold ले रहे है hold ले रहे है ठीक है snakes and rodents flooded out of their holes snakes and rodents flooded out of their holes and burrows अच्छा बच्चों ये अभी पहले बाद में करते हैं पहले अभी quiz कर लेते हैं ये भी बाद में करेंगे paragraph पहले quiz करते हैं तो ये रहा quiz आपका तो जल्दी से आते हैं quiz की और और बढ़ते हैं explanation time पर पहले explanation नहीं आएगा पहले quiz दोंगी timer लगा हुआ होगा बच्चों तो फिलाल बढ़ते हैं quiz की और तिल दें जस वेर और वाच खुल जा सिम सिम पहला question ये रहा fearing whom does the leopards run away Bijju, Bijju's sister, Bijju's grandmother, Bijju's mother बतायी हुगया हो गयाँ ? हो गयाँ ? दोटाई ए बस चिर्ली से उसी के साथ आते हैं next question के explanation पर तो यह रहा next question how does Biju's cow get saved by gunshot by thunders the approach of Biju's grandmother none of the above बता दो की correct answer क्या है जल्दी जल्दी से बता दीजे correct answer क्या है how does Biju's cow get saved by gunshot by thunders the approach of Biju's grandmother none of the above चलो होगया टाइम होगया उसी के साथ आते हैं explanation time पर यह रहा आप लोगों का पहला question explain करने के लिए तो चलो मेरे साथ इस kitkat break पर जहां हम करेंगे explain आप लोगों को ठीक है तो fearing whom अभी हमने यह पढ़ा नहीं अभी पढ़ने वाले हैं ठीक है लेकिन हम यह जब chapter पहले करें थे हम लोगों को पता है होना चाहिए इसे लिए ठीक है तो fearing whom does the leopards run away leopards किस से डर कर भाग जाते हैं बिजू से not at all बिजू की बेहन से नहीं बिजू की दादी से हंजी बिजू की मम्मा से no correct answer क्या है option number c is the correct answer उसे के साथ आते हैं next question पे how does यह does है हमारा ठीक है d o d e s यह how does लिखा वैना यह does होगा how does बिजू स्काव get saved by gunshot गोली से नहीं थंडर से नहीं the approach of बिजू स्ग्राइब बिलकुल सही नहीं correct answer क्या होगा option number c option number c is the correct answer उसे के साथ आते हैं मैं आपको यही बता रही थी समझा रही थी ना वापिस आ जाते हैं snakes and rodents flooded out of the holes and burrows stick shelter in roofs तो वो जो snake है ठीक है जो हमारे साप है rodents है वो अपने अपने बिल से अपने अपने hole से निकल गए है और roofs में shelter लेने की अब क्या कोशिश कर रहे है ठीक है in roofs, etics and go-downs my god oh my god छोटे छोटे जो घर में होते हैं और जो go-downs होते हैं वहाँ पर shelter लेने की सोच रहे है a shrew weak of eyesight blunders about the rooms much to the amusement of the children ठीक है अब जो shrew होते हैं वो उनकी eyesight कम होती है लेकिन बच्चों को बड़ा मज़ा आता है और वो क्या करते हैं amusement आती है उनसे बच्चों को don't kill it admonishes their grandmother shrew जो होते हैं kind of क्या होता है मतलब joshrew होते है kind of insect don't kill it admonishes their grandmother chuchunders are lucky they bring money ठीक है तो मतलब chuchundar हिंदी में बता रखा है shrew क्या होते है हमारे chuchundar होते है ठीक है तो shrew कहते है तादी कहते है chuchundars को नहीं मारते हैं वो money आपैसा लाते हैं घर में chuchundar हो तो मत मारो पाल लो से पैसा लाएंगे and sure enough I receive a check in the mail and sure enough और ऐसा कहते है कि और सही बोलती है दादी मेरे को मेरे mail में check भी मिल चुका है not a very large one but welcome all the same जादा पैसे नहीं हो उसमें लेकिन welcome करेंगे उन पैसो का ये quiz कर लिया है चलो अब आते हैं October 3 पर किस पर October 3 पर We have gone straight from monsoon into winter rain अब हम बारिश monsoon सावन के महीने से direct कहां चले गए है winter rain में जब सर्दियों में भी की दुकी बारिश हो जाती है snow at higher altitudes snow पढ़ती है जब बड़े-बड़े heights पर altitudes, heights पर after an evening hailstorm the sky and hills are suffused with the medical golden light और जब evening hailstorm के बाद एकदम खतरनाग बारिश के बाद जो sky और hills जो होते हैं ठीक है आसमान और जो पहार होते हैं वो किस के साथ mix हो जाते हैं with the beautiful golden light lights के साथ ठीक है अब देखो आ गए है January 26th पर अब तक हम आ चुके हैं किस पर January 26th पर आ गए है winter rains in the hills पहाडों पर winter rains in the hushed silence of the house when I am quite alone and my friend who was here has gone ठीक है ठीक है अब इस शांती भरे घर में जब मैं अकेला होता हूं और मेरा दोस्त जो की यहां पर था और जो की चला गया है it is very lonely very quiet as I sit in a liquid silence a silence within ठीक है तो तो बच्चो तो वो क्या कहते हैं कि जो की मेरा फ्रेंड था जो की चला गया है अब यहां पर बहुत अकेला पन बहुत lonely है बहुत ही शांती है जैसे ही मैं इस शांती भरे जगा में बैठा हुआ हूं मेरे अंदर भी एक शांती है इस शांत की शांती की जगा में बैठा हूं तो मेरे अंदर भी क्या है शांती है surrounded by the rhythm of rain the steady drift इस बारिश की आवाद से surrounded हूं है ठीक है and the steady drift of waters on leaves on lemons on roof drumming on drenched दहलियाज and window panes और जो पानी की droplets and पतो पर है ठीक है roof पर है जो आवाजे कर रही है और जो पानी की बूंदे गिर रही है और दहलियाज फ्लार पर window panes पर वो बहुत अच्छा लग रहे है as I pause near a window the rain stops और जब मैं window के आज पास रुक जाता हूं तो रेन भी रुक जाती है और जब मैं चल पढ़ता हूं तो रेन भी चल पढ़ती है ऐसा होता है ना ऐसा होता है कि जब हमें कहीं जाना हो तो बारिश आ जाती है तो हम रुक जाते है और जब हमें कहीं नहीं जाना होता तो बारिश ही नहीं आती है as I pause near a window the rain stops and starts again जैसी मैं window के वहां रुका तो रेन रुक गई और फिर शुरू हो गई and the trees no longer green but gray my neck weep me with their loneliness मतलब अब वो जो trees जो अब ग्रेन नहीं रहे हैं gray हो गया है मुझे डराते हैं उनके अकेले पन से अब आ गया मार्श 23 अब तो गर्मी आ चुकी है almost late March end of winter आपका भी February चल रहा है ना मार्श तक देखो होली के बाद सब गर्मी आ जाएगी एक दमाब भी धूप आ चुकी है बच्छो ना चलो करें late March March 23 की बात कर रहा है late March की बात है end of winter है winter खतम हो रहा है the blackest cloud I have ever seen squatted over मसूरी सबसे काला बादल जो आज तक मैंने देखा होगा मैंने मसूरी में सब देखा है and then it hailed marbles for half an hour और almost आधे घंटे तक मतलब पत्थर निकल रहा है ओ बारिश के मतलब snow nothing like a hailstorm to clear the sky even as I write I see a rainbow forming और कुछ ऐसा नहीं लग रहा था कि यह hailstorm clear करेगा sky को और जैसे मैं यह इस वक्त लिख भी रहा हूँ डाइरी मैं देख सकता हूँ मेरे सामने एक rainbow बन रहा है समझे चाप्टो चलो पहले quiz करते हैं फिर comprehension check करेंगे यह हमारा है third quiz जल्दी से करते हैं third quiz पर तो खुल जा Simpson पहला question यह रहा the hillsides are lush because of the appearance of flowers during early monsoon, mid monsoon, late monsoon, end of monsoon बताईए जल्दी से correct answer क्या है जल्दी जल्दी बता दो बच्चो जल्दी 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 बताईए पादो हो गया उसी के साथ आते हैं next question पे the word ravine means ravine means earth, valley, hillside या फिर plains जल्दी जल्दी बताओ हो गया time उसी के साथ आते explanation time पर तो पहला question क्या है बच्चो हमारा the hillsides are lush, एकदम green है क्यों क्योंकि early monsoon आ चुक है, mid monsoon है, end of monsoon है, late monsoon है correct answer होगा इसका option number C late monsoon है, hillsides के kone में भी ना जैसे hillsides है, वहाँ पर भी lush green वो आ चुके है ठीक है, okay तो इसका correct answer क्या है इसका correct answer है, option number C late monsoon, आते हैं next question पर the word rewind, the word है जो rewind उसका मतलब क्या है, जो word rewind है उसका मतलब क्या है बच्चो हमारा इसका मतलब है earth नहीं, valley बिल्कुल सही, hillside नहीं plains नहीं, बताया भी था आप लोगों को तो option number B is the correct answer ठीक है, बहुत बढ़िया उसी के साथ आते हैं बच्चो, comprehension check पर ठीक है, when does the monsoon एक सिंद, when does the monsoon season begin or when does it end how do you appear to face the how do you prepare to face the monsoon करना ये बच्चो, which general question which illustration does the author describe in this diary बताये कौन सा मुस्रूवी for how many days does it rain without stopping 8 days, what does the author do on these days क्या कर रहे थे हो, बता देना where do the snakes and rodents tick shelter कहां पर, घरों में, गोडाउंस में है ना, एटिक्स में क्यों लेते हैं, क्यों उनको जगा चाहिए होती है, बारिशो के चकर में what did the author receive in the mail mail में उनको क्या मिला था बता दीजिएगा ये भी, ठीक है सब पढ़ चुके है, उसी के साथ बच्चों हम करते हैं, आज की class खतम, ठीक है, quiz भी हो गए है तीन quiz और फिर मिलेंगे, आप से